हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Study with gyan prakash में। देखिए, खंड शिक्षा अधिकारी की जो परीक्षा होनी है वो हो सकता है कि अगस्त, सितंबर या अक्टूबर में हो जाए, यह परिस्थितियों पर निर्भर करता है। हालांकि जिस प्रकार से लॉकडाउन को लगभग लगभग समाप्त किया जा रहा है उसको देखते हुए तो यही लग रहा है कि सीटेट की परीक्षा अगर 5 जुलाई को होती है तो उससे इंस्पायर होकर अन्य परीक्षाएं भी शुरू हो जाएंगी। और जैसा कि आप जानते हैं कि पहले रेड जोन था और रेड जोन के बाद अब अब कंटेनमेंट जोन बनाया गया है और कंटेनमेंट जोन जो बनाए गए हैं उसको भी काफ़ी हद तक सीमित किया गया है, कुछ मतलब लगभग कुछ मीटर तक सीमित कर दिया गया है। तो ऐसी स्थिति में आप मान सकते हैं कि हो सकता है कि आयोग ये परीक्षा अगस्त, सितंबर, अक्टूबर में करवा ले। तो आपके पास अभी भी पर्याप्त समय है प्री और मुख्य परीक्षा की तैयारी करने के लिए। और ये वीडियो जो मैं बना रहा हूँ इसमें हम डिस्कस करेंगे प्रारंभिक और मुख्य परीक्षा के पूरे पाठ्यक्रम को इन शॉर्ट, बहुत ही ब्रीफ में, लेकिन इसका जो सार तत्व होगा वो छूटने नहीं पाएगा। तो उद्देश्य ये कि प्रारंभिक परीक्षा की तैयारी में अगर आप लगे हुए हैं तो मुख्य परीक्षा के बारे में भी आप अभी से सोचें। मुख्य परीक्षा जो होगी वो पूरी तरह से लिखित परीक्षा होगी, उसमें कोई भी वैकल्पिक आपको प्रश्न नहीं मिलने वाला है। तो एक बार प्रारंभिक परीक्षा और मुख्य परीक्षा का जो पूरा सिलेबस है उसको आप लोग ज़रूर देखिएगा। और इस लेक्चर की PDF, ये PDF जो मैं पढ़ा रहा हूँ इसको प्राप्त करना चाहते हैं तो आप study with gyan prakash dot com पर विजिट कर लीजिएगा। तो सबसे पहले बात करते हैं, कुल पदों की संख्या है 309, ठीक है। और जो प्रारंभिक परीक्षा होगी उसमें आपको मात्र 2 घंटे का समय मिलेगा, पूर्णांक होगा 300 और 120 प्रश्न, ये 120 प्रश्न ये निर्धारित करेंगे कि आप मुख्य परीक्षा में बैठेंगे या नहीं बैठेंगे। नेगेटिव मार्किंग भी होगी, एक तिहाई रहेगी। ये बात जरूर ध्यान में रखिएगा कि आप सिर्फ तुक्का लगाकर मुख्य परीक्षा तक नहीं पहुंच सकते हैं, क्योंकि पदों की संख्या सीमित है और अभ्यर्थी काफ़ी अधिक है, लगभग 5.5 लाख अभ्यर्थियों ने इसमें आवेदन किया है। तो सामान्य विज्ञान यानी कि प्रारंभिक परीक्षा में जो मात्र एक पेपर होना है उसमें कौन-कौन से टॉपिक आपको जो है स्टडी करना है, कौन-कौन से टॉपिक आप स्टडी कर रहे हैं, कौन-कौन सा टॉपिक आपका छूट गया है, वो देख लेते हैं। देखिए, सामान्य विज्ञान भारत का इतिहास, सामान्य विज्ञान कम से कम कक्षा 6, 7, 8, 9 तक का तो आपको अच्छे से पता होना चाहिए। और इसके लिए जो ओल्ड क्वेश्चन पेपर्स हैं उसका हल आप लोग जरूर देखिएगा। और इसके अलावा भारत का इतिहास और भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन, तो भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन जो है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा। और अब जो प्रश्न होते हैं वो डायरेक्टली नहीं पूछे जाते हैं, इतिहास से थोड़े से घुमा कर पूछे जाते हैं, तो आप थोड़ा सा डीप स्टडी करिए। भारतीय राजतंत्र, अर्थव्यवस्था एवं संस्कृति से संबंधित क्वेश्चन होंगे, ये टॉपिक रहेगा। भारतीय कृषि, वाणिज्य एवं व्यापार से संबंधित क्वेश्चन होंगे। जनसंख्या, नगरीकरण एवं पारिस्थितिकी भारत के संदर्भ में 2011 की जो जनगणना हुई है उससे संबंधित क्वेश्चन।
निश्चित रूप से पूछे जाएंगे। तो इसमें आप ये कोशिश करिए कि जितने भी प्रश्न पूछे जाएंगे उसमें से कम से कम 90%, हालांकि प्रश्न तो अब बिल्कुल सीमित हो गए हैं और जो सिलेबस है वो भी सीमित है, तो कोशिश करिए कि 100% का, लेकिन कम से कम 90% प्रश्नों का जवाब तो आपका सही होना चाहिए। इसके अलावा विश्व भूगोल और भारतीय भूगोल और संसाधन, ठीक है, करंट अफेयर्स, जिसमें करंट अफेयर्स में तो आप समझ रहे हैं करंट अफेयर्स काफ़ी विस्तृत है, लेकिन जो वर्तमान में घटनाएं घट रही हैं, लाइक एज जो स्पोर्ट्स हो रहे हैं, अवार्ड्स मिल रहे हैं, मिलिट्री एक्सरसाइजेज हो रहे हैं और जीआई टैग वगैरह दिए जा रहे हैं, ये सारी चीज़ें आप लोग ध्यान से देखिएगा, जो बड़ी घटनाएं हुई हैं वो छूटने ना पाएँ। रीजनिंग होगी और इसके बाद मैथ भी इसमें पूछा जाएगा। मैथ में देखिए अंक गणित, बीज गणित और रेखा गणित से संबंधित क्वेश्चन होंगे। इनका स्तर हाई स्कूल तक का पाठ्यक्रम में रखा गया है। और रीजनिंग भी आप समझ रहे हैं, तो रीजनिंग और मैथ ये एक्चुअली में देखा जाए तो साइंस और आर्ट बैकग्राउंड के जो स्टूडेंट होंगे, तो जो साइंस वाले होंगे वो रीजनिंग और मैथ की बदौलत लीड कर सकते हैं। तो इसको मेकअप करने के लिए जो आर्ट साइड के स्टूडेंट हैं उनको मैं ये राय दूंगा कि वो करंट अफेयर्स और जो स्टेटिक जीके के क्वेश्चन हैं उस पर ज़्यादा फोकस कर लें। और ऐसा भी नहीं कि रीजनिंग और मैथ को पूरी तरह से आप लोग छोड़ दीजिएगा, इसकी भी प्रैक्टिस आप लोग करते रहिए अगर गंभीरता से आप तैयारी में लगे हुए हैं तो। उत्तर प्रदेश से संबंधित जितनी भी संस्कृति है, शिक्षा, उद्योग, कृषि, व्यापार, रहन सहन और सामाजिक प्रथाएं, तो ये हो गया आपका प्रारंभिक परीक्षा का ये सिलेबस। इसके बाद बात करते हैं मुख्य परीक्षा के सिलेबस के बारे में। और यहाँ पर इंटरव्यू नहीं होगा और जो आपकी final merit बनेगी वो केवल मुख्य परीक्षा के आधार पर बनेगी। प्रारंभिक परीक्षा केवल एक स्क्रीनिंग परीक्षा है। तो कुल दो प्रश्न पत्र होंगे और इसमें जो पहला पेपर होगा वो सामान्य अध्ययन का होगा, जिसमें आपको समय मिलेगा तीन घंटे का, 200 अंकों का पेपर होगा, लेकिन ये लिखित होगा, ठीक है, ये रिटेन होगा। और जो दूसरा पेपर होगा वो सामान्य हिंदी और निबंध पर है, यानी कि हिंदी का जो ग्रामर है उसके बारे में आपको पता होना चाहिए और निबंध पर आधारित जो प्रश्न है सामान्य हिंदी में लेटर ड्राफ्टिंग वगैरह से भी संबंधित क्वेश्चन पूछे जाएंगे। एक्चुअली में मैं आपको बताना चाहूँगा अभी इसके बारे में डिटेल में कि सामान्य हिंदी का पाठ्यक्रम क्या होगा। और ये तीन घंटे का पेपर होगा, final merit जो बनेगी वो 400 अंकों पर बनेगी। सामान्य अध्ययन का जो पाठ्यक्रम है वो जो प्रारंभिक परीक्षा है उसके पाठ्यक्रम से बिल्कुल मिलता जुलता है। इसमें भी भारत का इतिहास, भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन, भारतीय संस्कृति, भारत का भूगोल, polity, agriculture, current affairs, Indian economy, national and international events, science and technology और शिक्षा में अद्यतन विकास के साथ उत्तर प्रदेश की शिक्षा, संस्कृति, उद्योग, व्यापार, रहन सहन पर आधारित प्रश्न इसमें होंगे। लेकिन जो प्रश्न होंगे उनकी संख्या होगी 40, सभी के सभी प्रश्न होंगे अनिवार्य। और जो पेपर होगा वो तीन खंडों में रहेगा बटा। जो पहला खंड होगा उसमें 10 प्रश्न होंगे जो कि सामान्य उत्तरीय होंगे, यानी कि शब्द सीमा उसमें होगी 125 शब्द तक। इसमें प्रत्येक प्रश्न का पर आपको 10 अंक मिलेंगे।
जो खंड ब होगा इसमें भी 30 प्रश्न होंगे, लघुत्तरीय प्रश्न होगा, शब्द सीमा 50 शब्द और प्रत्येक प्रश्न जो होगा वो 6 अंक का होगा। खंड स में 20 प्रश्न होंगे, सभी बहुत ही शार्ट होंगे, शब्द सीमा होगी 25 शब्द तक और प्रत्येक के लिए 2 अंक, ठीक है। तो इस प्रकार से आपका जो पेपर होगा वो तीन खंडों में बटा रहेगा और तीनों खंडों में जो जो प्रश्न होंगे उनके लिए अलग अलग अंक निर्धारित होंगे। इसके बाद बात करते हैं हिंदी के बारे में। तो हिंदी का जो पेपर होगा उसका पूर्णांक 200, समय 3 घंटे का, एक ही दिन में पेपर निपट जाएगा। और इसमें जो सामान्य हिंदी है तो उसका जो सिलेबस है वो मैं आपको बताना चाहूँगा। अपठित गद्यांश का संक्षेपण आएगा, उससे संबंधित प्रश्न आएंगे। रेखांकित अंशों की व्याख्या भी सामान्य हिंदी के अंतर्गत पूछी जाएगी। शासकीय और अर्धशासकीय पत्र, कार्यालय आदेश, ज्ञाप, अधिसूचना, प्रेस विज्ञप्ति, परिपत्र संबंधी पत्र लेखन, वाक्यों का हिंदी से अंग्रेजी और अंग्रेजी से हिंदी में अनुवाद और इसके बाद अनेकार्थी, विलोम, पर्यायवाची, तद्भव तत्सम, क्षेत्रीय, विदेशी माला, वर्तनी, अर्थबोध, संधि, समास, क्रिया, वर्णमाला, विराम चिन्ह, शब्द रचना, यानी कि पूरा का पूरा जो आपका हिंदी ग्रामर है उससे संबंधित क्वेश्चन इसमें पूछे जाएंगे। एडिशनल क्या रहेगा इसमें, लेटर राइटिंग, लेटर ड्राफ्टिंग से संबंधित क्वेश्चन भी होंगे। इसके बाद आएगा आपका निबंध। तो दो निबंध आपको लिखना होगा, दोनों निबंध होंगे 50-50 अंक के और प्रति निबंध शब्द सीमा होगी 700 शब्दों तक। तो दो खंड होंगे, इनमें से कोई भी एक खंड, जिससे कि तीन तीन टॉपिक दिए जाएंगे, इनमें से कोई भी दो टॉपिक आप प्रत्येक खंड से चुन लीजिए अभी से और उस पर निबंध लिखना स्टार्ट कर दीजिएगा अलग अलग टॉपिक पर। जैसे कि खंड क में तीन टॉपिक्स में से कोई एक टॉपिक आपको चुनना होगा। साहित्य या संस्कृति, राष्ट्रीय विकास योजनाएं और क्रियान्वयन, राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय समसामयिक घटनाएं और उनका निदान। जैसे कि वर्तमान में आज भारत और चीन के बीच में जो सीमा विवाद के संबंध में जो बैठक हुई है, तो ये जो विवाद क्या है और इसका समाधान क्या हो सकता है, इस प्रकार, ठीक है। तो इसमें से कोई भी एक टॉपिक जो आपका मनपसंद हो, हालांकि वहाँ पर ये मतलब कि मेन टॉपिक है, सब टॉपिक आपको मिलेगा, वहाँ पर आपको उस आधार पर निबंध लिखना होगा, ठीक है। खंड ख में से विज्ञान और पर्यावरण, प्राकृतिक आपदाएं और निवारण, कृषि, उद्योग और व्यापार में से कोई भी एक टॉपिक आपको चुनना है। तो देखिए खंड क और खंड ख में से कोई दो टॉपिक आप अभी से चुन लीजिए जो आपको पसंद आ रहा है, जिस पर आपकी पकड़ अच्छी हो, ग्रिप अच्छी हो, और इसके बाद उसकी तैयारी में आप लोग अभी से लग जाएं, ठीक है। क्योंकि निबंध राइटिंग ये काफ़ी इंपॉर्टेंट होगा, 100 अंक का यह पोर्शन होगा, तो निश्चित रूप से इसको इग्नोर करके तो आप जो है सफल नहीं हो पाएंगे। और साथ ही साथ अब आपको बता दें कि कुछ टिप्स देता हूं आपको कि कम से कम पिछले मैक्सिमम जितने भी प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर हैं यूपीपीएससी के कोई भी परीक्षा का हो, तो वो आप अच्छे से समझ लीजिएगा, उसको आप लगभग लगभग रट डालिएगा। घटना चक्र में जो शॉर्ट नोट होता है उसको भी आप लोग देखिए, देखते रहिएगा मैक्सिमम, ठीक है।
और इसके अलावा आ, कम से कम मतलब ये बात ध्यान रखिएगा कि जो करंट अफेयर्स है वो फरवरी तक का आप बहुत अच्छे से तैयार करिए, क्योंकि परीक्षा 22 मार्च को होनी है तो उम्मीद रखिए कि फरवरी तक का ही करंट होगा। लेकिन जो लेटेस्ट करंट है वो भी आप इग्नोर मत करिएगा, खासतौर से जो हेडलाइंस होती है, ठीक है। तो ये कुछ रणनीतियां हैं और इसको अपनाकर आप सफल हो सकते हैं। और साथ ही साथ ये भी बता दें कि अगर आपने पूरा लेक्चर सुना है तो मास्टर टिप्स देता हूँ आपको कि जो सिलेबस है उसका प्रिंट आउट निकालिए और उसे हमेशा देखते रहिए, ठीक है। Thank you so much for listening. Video पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर कर दीजिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद।